मैं ब्रह्मानंद त्रिपाठी आज आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने वाला हूं जो आज से पहले ना आपने देखी होगी और ना सुनी होगी। मैं मौजूद हूं सोनौरी ग्राम पंचायत के सीगांव ग्राम में और यहाँ कागज दीजिए वो वाला देखिए, पास में लाइएगा। देखिए, सत्ताईस आठ दो हज़ार तेईस को शहनाज बेगम की मृत्यु हो गई थी, सत्ताईस आठ दो हज़ार तेईस को। और ये बात बड़ी अजीब है और देखने वाली है कि वो महिला आज भी जीवित है। अब हम कागज़ से ही तो ये जानते हैं कि व्यक्ति की मृत्यु हो गई या जीवित है। कागज़ पे जो व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है वो आज हमारे सामने जीवित है। आइए मैं डायरेक्ट आपकी शहनाज बेगम से ही बात कराता हूँ। क्या नाम है आपका?
शहनाज बेगम।
शहनाज बेगम नाम है आपका।
जी जी।
ये जिसका इसमें जिक्र किया गया है इस पेपर में कि आपकी मृत्यु हो गई है, आप वही शहनाज बेगम हैं?
जी जी।
तो ये क्या वाकया है, कुछ बताएंगी?
अब बाकिया तो हमारे समझ में कुछ नहीं है।
हाँ।
लेकिन अब वो गलत कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं।
गलत कौन किया है?
भाई सरपंच कर रहे हैं और क्या कौन कर रहा है?
श्याम बाबू नाम
क्या हुआ है?
श्याम बाबू कर रहे हैं।
नहीं तो जैसे आप आप सामने आइए, बैठिए। क्या नाम है आपका?
मुबारक खां।
आप इनके कौन हैं?
हम हमारी ये औरत है, मैं उनका उसका पति हूँ। शहनाज का।
अच्छा, तो ये क्या वाकया है, जैसे ये फैमिली आईडी में इनकी मृत्यु घोषित की गई है?
हमने लाडली के लाडली के लिए कागज़ दिया, इसको आधार कार्ड दिया, फैमिली आईडी दिया, उसने इन इनका जो है तो लाडली बनाया।
हाँ।
उसके बाद ये कागज़ छोड़ करके चली आई और आधार इनका ले लिए ले लिया और वो क्या फैमिली आईडी ले लिया, उसमें नरेगा जोड़ दिए। नरेगा जोड़ने पर बोला हमारे यहाँ पैसा आया है। हमने कहा पैसा वैसा तो नहीं आया है।
नरेगा नरेगा का पैसा आया है?
नहीं नहीं अभी पहले जो वो लाडली वाला आ रहा है।
हाँ, नरेगा का पैसा।
तो लाडली का पैसा आया है या नरेगा का पैसा आया?
नहीं अभी लाडली लाडली का।
नहीं दो दो अभी दो बार लाडली का आया है।
दो बार लाडली का आया।
जी।
तो ये आपसे कौन पूछ रहा था कि लाडली का पैसा आया या नहीं?
नहीं, लाडली का तो नहीं पूछा।
हाँ।
फिर आया हमारे पास में वो सरपंच श्याम बाबू।
कौन कौन? आ, वर्तमान सरपंच श्याम बाबू।
वर्तमान हाँ वर्तमान सर, सरपंच आया।
हाँ, फिर?
फिर कहा आपके खाते में हमारा नरेगा का पैसा आया है, निकाल के हमें दे दो।
हाँ।
हमने कहा पैसा हमारे पास नहीं है, तुम जिद फंसा रहे हो दो तीन दिन से लगातार, हम आपको पैसा निकालने नहीं जाएंगे, हम अब औंठा भी हमारा ज़्यादा नहीं लगता है, तो हम आपको चेक काट करके दे दे सकता हूँ, क्योंकि हमारे खाते में चार पाँच हज़ार रुपये है।
हाँ। हम्म। हम्म। तो क्या नरेगा में आपने मजदूरी की थी?
हाँ, मजदूरी में तो नहीं किया था।
हाँ।
वो जास्ती इनका कागज़ ले करके लाडली वाला, इनका कागज़ आधार
अच्छा, इनका कागज लेके। तो मतलब आपने नरेगा में कोई काम किया नहीं था, मजदूरी करने नहीं गई थी, फिर भी आपके खाते में पैसे आए और वो पैसे आपसे मांगे जा रहे थे
नहीं नहीं। हम्म।
मांगे जा रहे हैं जबरन।
जबरन। तो आपने फिर उनको चेक दिया?
फिर हमने चेक दिया पच्चीस सौ का काट करके।
अच्छा, पच्चीस सौ का आपने चेक काटा, किस तारीख को?
हमने काटा वो जो दिखाए हैं।
अच्छा जो अभी दिखा रहे थे छब्बीस छब्बीस तारीख को मैं डिस्प्ले कर दूंगा।
जी जी जी।
हाँ फिर?
छब्बीस को हमने दे दिया, उसके बाद हम घर चले आए।
हाँ। हाँ।
ये बोली कि हमारा लाडली का पैसा नहीं आता।
हाँ।
हमने कहा हो सकता है कि अवस्था के हिसाब से, उम्र के हिसाब से ज़्यादा हो गया होगा तो पैसा तुम्हारा बंद है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर हमारी बच्ची की ज़रूरत आ गई आईडी की।
हम्म।
हमने अभी गया तीन महीने बाद, हम पुरानी आईडी से काम करते रहे।
हम्म।
जब उसकी आईडी की फिर पुनः आ गई, हमारा आय बनवाना था, फिर हमने गया निकालने के लिए, तो फिर हमने जब वोटर आईडी निकाली दूसर, तो उसमें इसका नाम ही कटा है,
हम्म। और मृत्यु घोषित किया गया।
मृत घोषित किया गया है। फिर मैं आपको फ़ोन लगाया।
हम्म ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है। मतलब ये जो आपने पेपर निकाला है इसमें ऑन पेपर यही लिखा हुआ है, जैसे हाँ ये समग्र आईडी सदस्य का नाम है शहनाज बेगम, उम्र साठ वर्ष लिखा हुआ है। तो ठीक है, लाडली बहना के पात्र साठ वर्ष के बाद तो नहीं है, वृद्धा पेंशन बननी चाहिए।
जी।
लेकिन इसमें कारण साफ साफ लिखा हुआ है, परिवार के किसी भी सदस्य की मृत्यु का पंजीयन समग्र पोर्टल पर नहीं हुआ है, तो मतलब मृत्यु के मृत्यु दर्शाई गई है। इस विषय में आपने अभी बात की क्या वर्तमान सरपंच और सचिव जी से?
मैंने फ़ोन लगाया चार बार, उसने फ़ोन उठाया नहीं।
हाँ, फिर इसके अलावा कोई बात नहीं हुई।
फिर मैं लालजी लालजी उपाध्याय से बात की बड़े आदमी के रूप में।
अच्छा, अभी आप क्या चाहते हैं?
फिर हम ये चाहते हैं कि उसको कुछ दंड मिला जाए, सरपंच को, श्याम बाबू को।
किसको दंड? किस बात का?
दंड हमारे कागज़ का, जो हमारा कागज़ बिगाड़ दिए हैं आई आईडी।
हाँ हाँ।
श्याम बाबू को मिलते हैं लेखपाल सेक्रेटरी, तो उसने सरपंच ने कहा, तब सेक्रेटरी ने ऐसा काम किया।
हम्म। हम्म। मतलब आप इस प्रकरण में पूरी तरह सरपंच को दोषी मानते हैं?
हम दोषी मानते हैं। बिना सरपंच, देखिए देखिए सेक्रेटरी तो यहाँ पब्लिक को नहीं जानता, पब्लिक सरपंच को बनाता है।
आपसे आपसे सरपंच का कोई विवाद वगैरह कुछ? हम्म।
और सरपंच जो है तो पब्लिक पर ध्यान दे,
देखिए, ये सचिव और सहायक सचिव जो होते हैं, इनकी जिम्मेदारी होती है कि गांव के ग्राम पंचायत के सभी नागरिकों का लेखा जोखा सरपंच कम रख सकता है, लेकिन सचिव और रोजगार सहायक को पूरी जानकारी होनी चाहिए।
जानकारी होनी चाहिए। जी।
हाँ, तो ये सबकी स्थिति है। फिलहाल आप फिलहाल एक बात और आप बताइए, आपका वर्तमान सरपंच और सचिव कौन है इस समय?
मगर इस समय सरपंच श्याम बाबू हैं और सेक्रेटरी जो है अमर सिंह जी, सहायक सचिव अजय सिंह।
हाँ, अमर सिंह। और सहायक सचिव कौन है? इन तीनों से आपका कोई विवाद?
हमारा कोई विवाद नहीं है, न कोई बात, न कोई चीज, न कोई विवाद, न कोई कुछ, कोनो प्रकार के कोनो प्रकरण नहीं।
कभी भी कोई बात नहीं। इसके बाद भी इन्होंने आपकी मैसेज को मृत घोषित कर दिया।
इसके बाद भी हाँ मृत घोषित कर दिया।
ठीक है। अच्छा, मान लीजिए अगर आपकी बात कोई प्रशासनिक अधिकारी सुन रहा है इस वीडियो के माध्यम से, तो आप क्या कहना चाहते हैं?
जी। हम यही कहना चाहते हैं कि इनको दंड मिले,
आप दंड का कैसे कर सकते हैं? आप उचित कार्रवाई की बात कर सकते हैं।
हाँ कार्रवाई की जाए इनके साथ में।
ठीक है।